नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। इस सेशन में हम लोग ज्योग्राफी जीके UPSSSC के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ज्योग्राफी जीके के हम लोग 100 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और बहुत ही इजी और बेसिक लेवल के क्वेश्चंस हैं जो आप हमेशा से पढ़ते आए हैं। और मेरा मानना है कि आप इसमें से कम से कम 70-80% क्वेश्चंस जो है आराम से सॉल्व कर सकते हैं, सही उत्तर दे सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, और जहां पर भी किसी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट लगे तो आप जो है कमेंट में उसका क्वेश्चन नंबर जो है मुझे बता दीजिएगा। नेक्स्ट जो इसका हंड्रेड वीडियोस, हंड्रेड क्वेश्चंस का जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें मैं उसके बारे में आपको क्लैरिफिकेशन दे देता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में वाणिज्यिक ऊर्जा यानी कमर्शियल एनर्जी का सबसे बड़ा स्रोत या प्रधान स्रोत है? कोयला। कमर्शियल एनर्जी के लिए कोयले का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। नेपानगर बहुत ही ज़्यादा फेमस है किस उद्योग के लिए? वहाँ पर अखबारी कागज का जो है उत्पादन किया जाता है। भारत में खनिज तेल के भंडार मुख्यतः किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? तो अवसादी चट्टानें या सेडिमेंट्री रॉक्स में सबसे ज़्यादा तेल के भंडार भारत में पाए जाते हैं। उत्तर प्रदेश में निम्नांकित दशन, दशक में उच्चतम जनसंख्या वृद्धि कब हुई थी? तो इनमें से इक्यासी इक्यानवे जो आपके सामने ऑप्शंस हैं, इसमें से उन्नीस सौ इक्यासी इक्यानवे के दौरान पच्चीस दशमलव इकसठ प्रतिशत की जो है दस की वृद्धि हुई थी, लेकिन इसके बाद जो है अगला दशक यानी इक्यानवे से 2001 में इससे भी ज़्यादा वार्षिक वृद्धि दर्ज, दस की वृद्धि दर्ज की गई थी जो अट्ठा पच्चीस पॉइंट पचासी परसेंट थी। तो ऑप्शंस के हिसाब से ये सही है। और अगर आपके सामने ऑप्शन में उन्नीस सौ इक्यानवे दो हज़ार का एक का दशक होता तो हाईएस्ट वृद्धि जो है उसी में अब तक दर्ज हुई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वन आधारित उद्योग नहीं है? यानी जिसके लिए वन उत्पाद की आवश्यकता हो तो सीमेंट उद्योग वन आधारित उद्योग नहीं है, क्योंकि सीमेंट आप जानते हैं कि विशेष प्रकार की चट्टानों को क्रश करके बनाया जाता है। चुनार किस उद्योग के लिए बहुत फेमस है? चुनार जो है सीमेंट उद्योग के लिए फेमस है। विश्व प्रसिद्ध खारे जल की झील सांभर झील कहाँ पर स्थित है, किस राज्य में स्थित है? सांभर झील राजस्थान में स्थित है। गंगा नदी पर कौन सी प्रांतीय राजधानी यानी किस प्रदेश की राजधानी गंगा नदी पर स्थित है? इनमें से पटना यानी बिहार की राजधानी पटना गंगा नदी पर स्थित है। बाकी जो है जैसे लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है, कोलकाता हुगली नदी के किनारे स्थित है, तो इसमें से गंगा के लिए पटना जो है सही होगा। कहाँ भागीरथी और अलकनंदा मिलकर गंगा नदी के स्वरूप में आ जाती हैं? देवप्रयाग में। निम्नलिखित में से कौन सा शहर यमुना नदी के तट पर स्थित है? यमुना नदी के तट पर दिल्ली स्थित है। बाकी कानपुर, पटना और वाराणसी तीनों जो है गंगा नदी के किनारे स्थित शहर हैं। शारदा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? मिलान हिमनद में शारदा नदी का उद्गम होता है। कोलेरू झील कहाँ पर स्थित है? कोलेरू झील आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। राजस्थान नहर का नया नाम क्या है? तो इसका जो है नाम परिवर्तित किया गया था, अब इसे इंदिरा गांधी नहर के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी, कौन तमिलनाडु एवं केरल की संयुक्त नदी घाटी परियोजना है? तो पराम्बिकुलम अलियार, ये जो है तमिलनाडु और केरल के बीच एक संयुक्त नदी घाटी परियोजना है। नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात स्थित है? पायकरा या पायकारा जो है ये पर्वतीय नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्रों में स्थित एक जलप्रपात है। 50 सेंटीमीटर से कम औसत वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्रों में सामान्यतः किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो ऐसे क्षेत्र मरुस्थलीय क्षेत्र होते हैं और इनमें मरुस्थलीय वन पाए जाते हैं। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? जोग जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में साक्षरता दर सबसे कम है? तो बिहार राज्य की साक्षरता दर सबसे कम है 2011 की जनगणना के अनुसार। पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से भारत के अग्रणी राज्य कौन से हैं? महाराष्ट्र और तमिलनाडु। दिए गए विकल्पों के अनुसार महाराष्ट्र और तमिलनाडु पक्की सड़कों की लंबाई के मामले में भारत के दो प्रमुख अग्रणी राज्य हैं। इंदिरा गांधी नहर या राजस्थान नहर को किस नदी से, से जल प्राप्त होता है? सतलज नदी से जल प्राप्त होता है इंदिरा गांधी नहर को, जिसका पुराना नाम राजस्थान नहर है। ओजोन पर, परत के प्रतिवर्ष सात प्रतिशत की दर से अवक्षय के कारणों में से उसमें 10 मिलियन वर्ग किलोमीटर का आकार का एक बड़ा छिद्र बन गया है। तो ओजोन छिद्र ये कहाँ पर स्थित है? ये अंटार्कटिका के ऊपर स्थित है। वायुमंडल में ओजोन स्तर के अवक्षय का निम्नलिखित में से कौन सा कारण जो है, है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसको सी एफ सीज कहा जाता है, ये सबसे ज़्यादा जो है ओजोन परत को नुकसान पहुंचाने वाला रसायन है। रेडियो की लघु तरंगें यानी शॉर्ट वेव्स आयन मंडल की किस परत से परावर्तित होकर धरातल पर आ जाती हैं? तो आयन मंडल को कई परतों में बांटा जाता है, उसमें से जो एफ परत है, एफ लेयर, उससे शॉर्ट वेव्स परावर्तित होकर वापस आ जाती हैं। स्वेज नहर का निर्माण कब प्रारंभ हुआ था? अठारह सौ चौवन में। स्वेज नहर लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ती है। स्वेज नहर कब बनकर तैयार हुई थी? 1869 में स्वेज नहर बनके तैयार हो गई थी। स्वेज नहर की कुल लंबाई कितनी है?
अड़सठ किलोमीटर। मानव भूगोल यानी ह्यूमन ज्योग्राफी का पिता या फाउंडर इसमें से किसको कहा जाता है? कॉल रिटर को। भूगोल को मानव पारिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाला कौन सा विद्वान था इनमें से? एच एच बैरोज। इन्होंने इसको ह्यूमन इकोलॉजी के रूप में परिभाषित किया था भूगोल को। पृथ्वी के किस भाग में निकिल और लोहा की प्रधानता होती है? तो निफे जो पृथ्वी की लेयर होती है आंतरिक परत, उसमें निकिल और लोहे की प्रधानता होती है। जो इसका निफे नाम पड़ा है एन आई एफ ई, तो एन आई से क्या होता है? निकिल होता है। एफ ई से क्या होता है? आयरन होता है। ये सीधा सीधा आप इसको इस तरह से याद रख सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किस वर्ष में किया गया था? सन अठारह सौ चौरासी में इंटरनेशनल डेट लाइन जो है फाइनली खींची गई थी। कोटोपैक्सी कहाँ पर स्थित है? कोटोपैक्सी एक ज्वालामुखी है, ज्वालामुखी पर्वत है जो इक्वाडोर में यानी साउथ अमेरिका में स्थित है। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी है? आर्गन गैस का इनमें से सबसे ज़्यादा परसेंटेज है अक्रिय गैसों में से। वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सी गैस मिलती है? तो सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन गैस है जो लगभग अठहत्तर परसेंट जिसका जो है परसेंटेज है। लोयस पठार कहाँ पर स्थित है? ये चीन में स्थित है। वायु अपरदन द्वारा जो मिट्टियाँ उड़ा के जो है ले जाई जाती हैं उससे ये निर्मित पठार है। निम्नलिखित में से कौन सी एक झील तंजानिया और युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? तो अफ्रीका की जो विक्टोरिया झील है ये तंजानिया और युगांडा के बीच में इंटरनेशनल बॉर्डर का काम करती है। किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप यानी वाइट कॉन्टिनेंट कहा जाता है? अंटार्कटिका को, और ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये बर्फ से ढकी रहती है। लोयस का पठार क्या है, क्या है? ये पवनकृत है। जैसा कि मैंने बताया कि ये चीन में जो है ये पठार है और पवन मतलब वायु अपरदन द्वारा बने होने के कारण इसको जिसका जो फैक्टर क्या है, पवन है। बैलाडीला की खान किसके लिए मशहूर है? बैलाडीला की खान जो है लौह अयस्क के लिए बहुत ही फेमस है। झरिया कोयला की खान देश के किस राज्य में है? तो झरिया कोयला की खान झारखंड में स्थित है। सिंहभूमि जिला किसके लिए प्रसिद्ध है? सिंहभूमि जिला जो है लौह अयस्क, वहां से लोहे की जो है प्राप्ति की जाती है, इसलिए फेमस है। अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मालवा का जो पठार है वो अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के बीच में स्थित है। भारत के उत्तरी मैदानों में शीतकाल में वर्षा कैसे होती है? पश्चिमी विक्षोभ के कारण भारत के उत्तरी मैदानों में शीतकाल में एक लिमिटेड रूप में वर्षा होती है। मखरैला जिसको लेटराइट मिट्टी भी कहते हैं, ये किसका परिणाम होता है? तो ये काली मिट्टी से बनता है।
भाखड़ा नांगल बांध एक संयुक्त परियोजना है किन राज्यों के बीच में? हरियाणा, पंजाब और राजस्थान, ये तीनों राज्यों के बीच में एक ये संयुक्त जल विद्युत परियोजना है। निम्नलिखित में से कौन सा एक बस्तर क्षेत्र में स्थित है? इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान दंतेवाड़ा क्षेत्र, जो बस्तर का ही जो है क्षेत्र है, छत्तीसगढ़ में स्थित है। गारो खासी और जयंतियां ये पहाड़ियां किन राज्यों में है? मेघालय में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कुल भौगोलिक क्षेत्र के प्रतिशत के रूप में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य इनमें से कौन सा है? मिजोरम। रणथंभौर वन्य प्राणी अभ्यारण्य ये भारत के किस प्रदेश में है तथा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो रणथंभौर वन प्राणी अभ्यारण्य राजस्थान में है और जो बब्बर शेर के जो है लिए प्रसिद्ध है। नंदा देवी पर्वत शिखर किस राज्य में स्थित है? ये उत्तराखंड में स्थित है। भारत का जो है पूर्व से पश्चिम तक जो लंबाई का क्रम है कि वो कुल कितना है? 2933 किलोमीटर, यानी 2933 किलोमीटर तक पूर्व से पश्चिम तक विस्तार है भारत का। भारतीय उपमहाद्वीप पर ग्रीष्म ऋतु में उच्च तापमान एवं निम्न दाब हिंद महासागर में वायु का कर्षण करते हैं, जिसके कारण क्या प्रभावित होती है? दक्षिण पश्चिमी मानसून। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूपृष्ठ की किस परत में बेसाल्ट चट्टाने चट्टानों की आवश्यकता होती है? सीमा में। तो सीमा को आप कैसे याद रखेंगे? एस I am A, यानी तो सीमा को आप कैसे याद रखेंगे? सिलिकेट और मैग्नीशियम, इससे ये बनी होती है। और जब ये जो है सीमा की चट्टान जो है बाहर आती है तो ये बेसाल्ट चट्टानों में परिवर्तित हो जाती है। भूपृष्ठ का कितना प्रतिशत भाग अवसादी यानी सेडिमेंट्री शैलों से ढका हुआ है? लगभग 75 परसेंट। कोयला किस प्रकार की चट्टानों में पाया जाता है? कोयला परतदार चट्टानों में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला है? एंडीज पर्वत श्रृंखला। संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी इनमें से कौन सा है? किलायु ज्वालामुखी जो है सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है संसार का। ड्रैकेंसबर्ग पर्वत कहाँ पर पाए जाते हैं? ये दक्षिण अफ्रीका में पाए जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? तो इनमें से जो है माही नदी अरब सागर में गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मिट्टी में लोहे और एल्युमिनियम की ग्रंथियां पाई जाती हैं यानी नॉट्स पाए जाते हैं? तो लेटराइट मिट्टी में लोहे और एल्युमिनियम की ग्रंथियां पाई जाती हैं। काली मिट्टी किस फसल की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी होती है? तो इनमें से कपास जो है, काली मिट्टी इसमें सबसे ज़्यादा उपयोगी होती है कपास की कृषि में, इसलिए इसको कपासी मृदा के नाम से भी जाना जाता है। पीपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? ये अरावली श्रेणी में स्थित है। न्यूमूर द्वीप कहाँ पर स्थित है? न्यूमूर द्वीप बंगाल की खाड़ी में स्थित है। चेन्नई में जाड़ों में वर्षा होती है तो किस वजह से? उत्तर पूर्वी मानसून के प्रभाव में चेन्नई में जाड़ों में वर्षा होती है।
निम्नलिखित में से कौन सा मृदा समूह लोहे का अतिरेक होने के कारण अनुर्वर होता जा रहा है? तो लेटराइट मिट्टी में लौह अंश जो है बहुत ज़्यादा होता है और इसके कारण जो है इसका उपजाऊपन घटता जा रहा है। भारत में 100 से 200 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले भागों में किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है? तो उसमें उष्णार्ध पतझड़ वन पाए जाते हैं। एशिया की पहली भूमिगत जल विद्युत परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का प्रथम स्टील प्रोजेक्ट किस शहर में स्थापित किया गया था? जमशेदपुर में। भारत में अंकलेश्वर किसके उत्पादन के लिए जाना जाता है? पेट्रोलियम के उत्पादन के लिए। भारत की सिंचाई क्षमता का सैंतालीस दशमलव अठहत्तर प्रतिशत पूरा होता है लघु एवं बृहद परियोजनाओं द्वारा। महात्मा गांधी जल विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? ये जोग जलप्रपात पर स्थित है, जो कि सबसे ऊंचा जलप्रपात है भारत का। निम्नलिखित में से कौन सी नदी बांध भारत में स्थित नहीं है? मंगला बांध ये भारत में स्थित नहीं है। कौन सा द्वीप इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहलाता है? जावा द्वीप इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहलाता है। पश्चिम की ओर भ्रमण करने वाला ग्रह कौन सा है? तो अरुण ग्रह जो है पश्चिम की ओर भ्रमण करता है। सौर मंडल के बारे में विश्व के समक्ष जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय किस विद्वान को जाता है? कॉपरनिकस। इसने सबसे पहले सौर मंडल की परिकल्पना को समझाया था। भूगोल भूतल का अध्ययन है, ये किसके द्वारा कहा गया था? ये एक दार्शनिक थे कांट, उनके द्वारा बताया गया था। किस मिट्टी का निर्माण बैसाल्ट चट्टानों के विखंडन से होता है? जलोढ़ मिट्टी का। सौरमंडल का सबसे कम घनत्व वाला ग्रह कौन सा है? शनि है। ग्रेट आर्टिजियन बेसिन निम्नलिखित में से कहां पर स्थित है? तो ग्रेट आर्टिजियन बेसिन ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। काली मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार कहाँ पाया जाता है? तो महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश। वैसे सबसे ज़्यादा जो है महाराष्ट्र में पाया जाता है, लेकिन इन तीनों में ही सीमित मात्रा में काली मिट्टी पाई जाती है। भू आकृति विज्ञान का जन्मदाता किसे माना जाता है? पेशल को। भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान है, ये किसका कथन है? ये वॉरेनियस का कथन है। निम्नलिखित में से कौन सा रूपांतरित चट्टान नहीं है, यानी मेटामॉर्फिक रॉक इसमें से कौन सी नहीं है? ग्रेनाइट एक मेटामॉर्फिक रॉक नहीं है। निम्नलिखित में से कौन कायांतरित शैल है? तो संगमरमर इनमें से एक कायांतरित शैल या मेटामॉर्फिक रॉक का उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन सा एक वलित पर्वत है, यानी मोड़दार या इसको फोल्डेड माउंटेन कहा जाता है? तो हिमालय एक वलित पर्वत है। पठारी क्षेत्रों में विश्व की कितनी प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है? लगभग 9% जो है जनसंख्या विश्व की पठारी क्षेत्रों में निवास करती है। विसुवियस ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? ये इटली का एक प्रमुख ज्वालामुखी है। रेडियो की लघु तरंगे आयन मंडल की किस सतह से परावर्तित होकर धरातल पर आ जाती हैं। एफ परत की जो है कौन सी नदी सॉरी कौन सी नहर बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से जोड़ती है? कील नहर। नकदी फसल में कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो गन्ना, जूट और कपास, ये तीनों नकदी फसलों के उदाहरण है, लेकिन गेहूं को नकदी फसल नहीं माना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी एक खरीफ की फसल है? चावल जो है एक खरीफ की फसल है। प्रतिशत अधिकतम वन क्षेत्र कहाँ पर है? मिजोरम में है। घाना पक्षी अभयारण्य, जिसको केवलादेव घाना कहते हैं, ये कहाँ पर स्थित है? राजस्थान राज्य में है। निम्नलिखित में से वह पर्वत श्रेणी कौन सी है जो भारत में सबसे पुरानी है? तो भारत में सबसे पुरानी पर्वत अरावली पर्वत श्रेणी है। कटनी में क्या स्थित है? यानी कटनी जो है किस उद्योग के लिए फेमस है? कटनी में सीमेंट का कारखाना स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की प्रथम जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो कावेरी नदी पर स्थापित शिव समुद्रम परियोजना भारत की जो है जल विद्युत प्रथम जल विद्युत परियोजना है। भारत का प्रामाणिक समय किस स्थान से जो है लिया गया है? ये इस इलाहाबाद के समीप नैनी नामक प्लेस से जो है प्रामाणिक समय की जो है रेखा गुजरती है। भारत में सबसे अधिक तथा सबसे कम वर्षा प्राप्त करने वाले दो राज्यों का सही क्रम क्या है? तो सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर होती है? मेघालय में होती है और सबसे कम वर्षा जो है भारत में राजस्थान में होती है। पृथ्वी के धरातल में कितने प्रतिशत भाग पर महाद्वीपों का विस्तार पाया जाता है? लगभग लगभग उनतीस दशमलव दो परसेंट जो है धरा भाग पर महाद्वीपों का विस्तार पाया जाता है। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने सौ क्वेश्चन जो है जीके के सॉल्व किए, ज्योग्राफी जीके के। नेक्स्ट सीरीज में फिर हम सौ जीके को सॉल्व करेंगे। तो अभी के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।